मैंने जब यूट्यूब ऑन किया तो बड़ा ही ट्रेंडिंग में अभी चल रहा है ये aloo ki katli, तो सोचा मैं भी बनाकर आपके साथ शेयर करूं। बहुत ही फटाफट बन जाती है, बहुत ही कम सामान लगते हैं। तो फिर चलिए ये टेस्टी सी डिलीशियस सी नई सी आलू की recipe बनाना फटाफट से शुरू कर लेते हैं। Aloo ki katli बनाने के लिए आप मीडियम साइज़ के आलू लीजिएगा, बड़ी साइज़ के भी ले सकते हो, उससे क्या है बड़ी बड़ी aloo ki katli बनेगी। और आलू का छिलका उतार लीजिएगा। कुछ लोग इसे पिल करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है। और ऐसे इसकी पतली पतली लेयर कट कर लेंगे, गोल गोल। ज़्यादा मोटी कट करोगे तो पकने में उतना ही टाइम लगाएगी, इसलिए पतली पतली कीजिएगा। और ये लास्ट वाला बच जाए इसको ऐसे रख कर कट कीजिएगा। एक के जी मैंने यहाँ पर आलू कट कर लिए हैं, उसी के अकॉर्डिंग अपन सारा मेजरमेंट देखेंगे। एक बात आप यहाँ पर ध्यान में रखिएगा, कोई भी सब्जी बनाओ या कोई भी recipe, जिस चीज़ को अपन एक बार जिस शेप में कट कर देते हैं, बाकी के सामान भी अपन उसी शेप में कट करेंगे। जैसे मैंने टमाटर भी यहाँ पर गोल शेप में कट किए हैं, प्याज भी मैंने उसी शेप में कट किए हैं। इसके दो बेनिफिट हैं, एक तो अपनी recipe सुंदर तो लगती है, जब ये सुंदर लगेगी तभी खाने का मन करेगा, और पकने का बैलेंस भी सही रहता है इसमें। अब नीचे से गैस ऑन करके एक बर्तन में तीन चार टेबल स्पून आपको ऑयल लेना है और तेल को गर्म कर लीजिएगा। मेरे पास अभी तेल की क्वांटिटी कम है तो मैंने यहाँ पर कम तेल लिया है। तेल आपको यहाँ पर ऐसा इसलिए दिख रहा है क्योंकि मैंने अभी इसमें अरबी फ्राई की थी। तेल अपना गर्म हो चुका है, इसमें जीरा ऐड करेंगे। चार प्याज मैंने छोटी छोटी साइज में कट कर लिए थे, वो ऐड करेंगे और इन्हें मिलाकर अच्छी तरीके से पका लेंगे। प्याज अपने पक चुके हैं, अब इसमें आलू ऐड करेंगे। अभी आपको कोई भी मसाला ऐड नहीं करना है। सारे आलू ऐड कर लेने के बाद इन्हें पका लेंगे। इससे क्या होगा, ये इतने कम ऑयल में ही फ्राई हो जाएंगे अपने आलू। आलू फ्राई हो जाने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। पानी इसलिए ऐड करना ज़रूरी है क्योंकि अपन जो मसाले इसमें ऐड करें वो जले ना, थोड़ी सी स्पाइसी अच्छी लगेगी। तो मैं यहाँ पर दो चम्मच रेड चिल्ली पाउडर ऐड कर रही हूँ। मेरा लाल मिर्च पाउडर थोड़ा स्पाइसी भी कम है इसी वजह से। अगर आपका लाल मिर्च पाउडर तीखा हो तो कम क्वांटिटी में ऐड कीजिएगा। हाफ चम्मच टर्मरिक पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक ऐड कीजिएगा।
और इन सभी को मिलाकर पका लेंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इन्हें पकने में मसाले को, क्योंकि अपन आलू पहले ही फ्राई कर चुके हैं। ये लाल मिर्च पाउडर पक जाए उसके बाद अपन सबसे लास्ट में ऐड करेंगे टमाटर। अगर आपके पास टमाटर ना हो तो अमचूर पाउडर भी ले सकते हो, हाफ चम्मच केवल खटाई के लिए। टमाटर भी पक चुके हैं। सबसे लास्ट में ऐड करेंगे दो चम्मच सूखा धनिया पाउडर। ये क्या है, ग्रेवी भी बना देगा, इसकी गाढ़ी कंटेंसी भी कर देगा और टेस्टी भी बनाएगा। कसूरी मेथी हो तो ज़रूर लीजिएगा, इससे भी ये aloo ki katli बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। गर्मी का मौसम ना हो, सर्दी में आप खा रहे हो या बारिश के टाइम खा रहे हो तो गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ पर इसे लीव कर रही हूँ, अभी गर्मी का मौसम है। नीचे से गैस बंद कर देंगे और ये लीजिए अपनी टेस्टी सी aloo ki katli सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ऐसी नई नई recipe के नोटिफिकेशन पाने के लिए आपको पता ही है क्या करना है। सब्सक्राइब के पास जो बेल आइकन है उसे प्रेस कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैं सरोज शर्मा मिलती हूँ एक ऐसी नई recipe और एक नए टेस्ट के साथ।